हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर एट, जो कि प्लेटफॉर्म वॉल्यूम टू का चलाया जा रहा है। ये बिहार दरोगा मुख्य परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और एक से सात तक के सारे टेस्ट अपलोड कर दिए गए हैं। अगर अभी तक आप उसे नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप इस वीडियो के pdf चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक से आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इधर आप या तो व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए या टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ आपके सारे, वहाँ आपको सारे वीडियोज के pdf मिल जाएंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या हमारे चैनल से नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि मालवी गिनमित्रम नामक नाटक के लेखक कौन थे। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कालिदास के द्वारा ये रचित नाटक था। अगर हम बात कालिदास की करते हैं तो कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे, ठीक है। अगर हम बात शूद्रक की करते हैं तो शूद्रक ने मृच्छकटिकम नामक पुस्तक की रचना की थी। पतंजलि की बात करते हैं तो पतंजलि ने पाणिनि की रचना की थी। और अगर हम बाणभट्ट की बात करते हैं तो हर्षचरित की ये रचना थी, हर्षचरित की रचना बाणभट्ट ने की थी, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number second. Question number second कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित पूरा स्थल संधोल कहाँ स्थित है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पंजाब में स्थित है। देखिए सिंधु घाटी सभ्यता से एक और चीज़ याद रखिएगा कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो काल निर्धारण काल पूछा जाता है वो मेनली कार्बन डेटिंग विधि द्वारा पूछा जाता है। और कार्बन डेटिंग विधि के द्वारा जो सिंधु घाटी का, सिंधु सभ्यता का जो काल निर्धारण था वो था तेईस सौ पचास बीसी से लेके सत्रह सौ पचास बीसी तक। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number third. Question number third कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता में फिरोजा कहाँ से आयात होता था। तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ईरान से आयात होता था। सिंधु घाटी सभ्यता में जो टीन, सीसा, चांदी, सोना ये सब का आयात कहाँ से होता था? ईरान से ही होता था। साथ ही साथ एक चीज और याद रखिएगा कि मेसोपोटामिया से लाजवर्त का आयात किया जाता था। किसका? लाजवर्त का आयात किया जाता था। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number four. Question number four कह रहा है कि छठी शताब्दी ईस्वी, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में महाजनपदों की कुल संख्या कितनी थी? तो महाजनपदों की कुल संख्या कितनी थी? सोलह थी। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए अब ये कहाँ से मिलती है जानकारी कि महाजनपदों की संख्या सोलह थी? तो जैन ग्रंथ भगवती सूत्र और बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में यह जानकारी मिलती है कि महाजनपदों की संख्या कितनी थी? सोलह थी। साथ ही साथ याद रखिएगा कि सोलह महाजनपदों की राजधानी भी आपको याद रखना होगा। कभी-कभी पूछ दिया जाता है कि इस जनपद की राजधानी कहाँ थी। तो सोलह महाजनपदों की राजधानी का जो एक फोटो है मैं pdf फॉर्म में मैं आप लोगों के ग्रुप में डाल दिया हूँ, वहां जाके आप देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five. Question number five कह रहे हैं कि जैन तीर्थंकर बीसवां का प्रतीक चिन्ह क्या था? बीसवें तीर्थंकर, आप लोगों को पता होगा कि जैन धर्म में कुल चौबीस तीर्थंकर हुए थे, जिसमें जो चौबीसवें थे, जो कि अंतिम तीर्थंकर थे, वो थे महावीर स्वामी। और महावीर स्वामी के अगर प्रतीक चिन्ह की बात करें तो महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह था सिंह। लेकिन यहाँ आपसे ये नहीं पूछ रहा है, यहाँ पूछ रहा है आपसे कि बीसवां प्रतीक चिन्ह क्या था। तो बीसवां जो महावीर जैन तीर्थंकर थे उनका नाम था मुनि सुव्रत नाथ और इनका जो प्रतीक चिन्ह था वो था कछुआ। ठीक है, कछुआ को और क्या बोलते हैं? कच्छप या कुर्म बोलते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। साथ ही साथ याद रखिएगा कि जैन धर्म के जो संस्थापक थे, मतलब जो प्रथम तीर्थंकर थे, उनका नाम था ऋषभदेव और उनका जो आ, मतलब कि प्रतीक चिन्ह था वो क्या था? वो था सांड। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number six. Question number six कह रहा है किसकी पदावधि में महिलाओं तथा बच्चों की कार्य अवधि में के घंटे को सीमित करने तथा स्थानीय शासन को आवश्यक नियम बनाने के लिए प्राधिकृत करने के लिए प्रथम फैक्ट्री अधिनियम का अधिग्रहण किया गया। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number C, Lord Ripon के समय। देखिए लॉर्ड रिपन का समयकाल क्या था? लॉर्ड रिपन का समयकाल था अठारह सौ अस्सी से लेकर अठारह सौ चौरासी तक। अब प्रथम कारखाना अधिनियम कब लाया गया था? अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लाया गया था। तो ये किसके शासनकाल में हुआ? लॉर्ड रिपन के शासनकाल में हुआ। और ये जो प्रथम अधि कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यासी में लाया गया, इसी कारखाना अधिनियम के आधार पर सात वर्ष से कम आयु के बच्चों को काम करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। ठीक है, और जो सात वर्ष से लेकर बारह वर्ष के बच्चों थे उनकी आयु फिक्स कर दी गई थी कि वो नौ घंटे से ज्यादा कार्य नहीं कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा question number seven. Question number seven कह रहा है कि बुंदेलखंड की राजधानी कहाँ थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कालिंजर थी बुंदेलखंड की राजधानी। आप लोग नाम सुने होंगे चंदेल राजवंश की। तो चंदेल राजवंश जो था वो किसके द्वारा स्थापना किया गया था? नन्नुक के द्वारा। ठीक है, चंदेल राजवंश किसके द्वारा स्थापना किया गया था? नन्नुक के द्वारा। और यही चंदेल वंश के शासकों ने कालिंजर को अपनी राजधानी बनाई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है कि सल्तनत कालीन प्रशासन में दीवान विजारत के प्रमुख अधिकारी को क्या कहते थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वजीर कहते थे। देखिए एक चीज याद रखिएगा कि जो इतिहासकार आप लोग नाम सुने होंगे जियाउद्दीन बर्नी, ठीक है, एक इतिहासकार थे, क्या नाम था उनका? जियाउद्दीन बर्नी। और जियाउद्दीन बर्नी के अनुसार ही सल्तनत कालीन प्रशासन में गुलाम वंश के समय चार विभाग प्रमुख होते थे। ठीक है, कितने होते थे? चार। लेकिन फिर बाद में वो कितने हो गए थे? छह। ठीक है, सल्तानित अगर सल्तनत कालीन प्रशासन की बात करते हैं तो इसमें मंत्री परिषद को क्या कहा जाता था ये भी याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है कभी-कभी कि सल्तानी, सल्तान सल्तनत कालीन प्रशासन में मंत्री परिषद को क्या बोला जाता था? तो मंत्री परिषद को बोला जाता था मजलिस ए खलबत। ठीक है, मजलिस ए खलबत। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन।
क्वेश्चन नंबर नाइन ये कह रहा है कि प्रमुख चिश्ती संत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को किसने शेख उल इस्लाम की उपाधि दी थी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इल्तुतमिश के द्वारा दिया गया था। देखिए कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का नाम बहुत अच्छे तरह से याद रखिएगा। यही कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जो थे ये कौन थे? ऐसे अगर देखा जाए तो ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के शिष्य थे। और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती कौन थे? जो भारत में चिश्ती सिलसिले की स्थापना कौन किया था? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा ही किया गया था। और ये जो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी थे ये उन्हीं के शिष्य थे। कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से याद रखिएगा कि ये कुतुबुद्दीन ऐबक के आध्यात्मिक गुरु माने गए थे। ठीक है, क्या थे? आध्यात्मिक गुरु माने गए थे। और जो कुतुबुद्दीन ऐबक था वो इन्हीं के नाम पर, इन्हीं के स्मृति में कुतुब मीनार की नींव रखा था, जो फिर बाद में जाके इल्तुतमिश उसको पूरा करवाया था। क्लियर है? चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है कि नूर जहां का वास्तविक नाम क्या था? तो नूर जहां का वास्तविक नाम क्या था? मेहरुन्निसा था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम बात नूर जहां की बात करते हैं तो नूर जहां किसकी बेगम थी? जहांगीर की बेगम थी। लेकिन जहांगीर जो था वो उसका दूसरा पति था। पहला पति मतलब नूर जहां का जहांगीर के साथ जो विवाह हुआ था वो दूसरा विवाह था। नूर जहां का पहला जो विवाह था वो किसके साथ हुआ था? अली कुली बेग के साथ हुआ था। अली कुली बेग के साथ हुआ था। और फिर ये जो अली कुली बेग था इसकी मृत्यु हो गई थी 1607 ईस्वी में। ठीक है, और 1607 ईस्वी के बाद फिर 1611 ईस्वी में जहांगीर से शादी हुई थी नूरजहां की। ठीक है, एक जब ये 1607 ईस्वी में इसका जो पहला प्रथम पति था अली कुली बेग वो मर गया था। उसके बाद नूरजहां को अकबर की जो विधवा थी सलीमा बेगम उसके मतलब कि देखभाल में लगा दिया गया था नूरजहां को। ठीक है, अब जब औरंगजेब एक उस समय आप सुने होंगे कि जहां औरंगजेब सॉरी ये जो जहांगीर था ये नौरोज का त्यौहार एक मनवाया था। ठीक है, तो ये जो नौरोज के त्यौहार में ही सबसे पहले नूरजहां को देखा था। और नूरजहां फिर कहा जाता है कि नूरजहां की मतलब कि खूबसूरती पर मुग्ध हो गया था जहांगीर और फिर उसे शादी कर लिया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि स्वदेशी आंदोलन में छात्रों की भागीदारी समाप्त करने हेतु कलाई कार्लाइल सर्कुलर कब लागू किया गया? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 22 अक्टूबर 1905 को। देखिए स्वदेशी आंदोलन की अगर हम बात करें तो ये सब किसका है? बंगाल विभाजन का बहिष्कार, जो स्वदेशी आंदोलन हुआ, बहिष्कार आंदोलन हुआ, ये सब जो था वो बंगाल विभाजन के विरोध में शुरू किया गया था। बंगाल विभाजन की अगर हम बात करते हैं तो बंगाल विभाजन 16 अक्टूबर 1905 को प्रभावी हो गया था। ठीक है, क्लियर है। अब बंगाल की घोषणा इसकी कब हुई थी बंगाल विभाजन की? बंगाल विभाजन का घोषणा हुआ था 20 जुलाई 1905 में लॉर्ड कर्जन के द्वारा किया गया था और 16 अक्टूबर 1905 को यह क्या हो गया था? प्रभावी हो गया था। तो ये जो सर्कुलर निकला था, ये जो सर्कुलर निकला था ये कब? ये 22 अक्टूबर 1905 को निकला था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि नासिक के मजिस्ट्रेट जैक्सन की हत्या के आरोप में 19 अप्रैल 1910 को किसे फांसी दिया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Laxman Kanhare को। ठीक है, लक्ष्मण कन्हारे की अगर हम बात करते हैं तो ये जो थे वो 21 दिसंबर 1909 को जैक्सन की हत्या कर दिए थे, ठीक है। और फिर इनको फांसी कब मिला गया, मिल गया था? 19 अप्रैल 1910 को इनको फांसी दे दिया गया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 कह रहा है कि अनुशीलन समिति का गठन किसने किया था? तो अनुशीलन समिति का गठन किए थे बारिंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त ने किया था। तो ऑप्शन ए और बी, तो यह इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कि उपयुक्त दोनों ने किया था, ठीक है। अनुशीलन समिति की अगर बात करते हैं तो अनुशीलन समिति की स्थापना कब हुई थी? 1904 में हुआ था। 1904 से एक चीज और आपको याद रखना है कि 1904 में ही अभिनव भारत की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? बी डी सावरकर के द्वारा किया गया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है कि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे? तो गांधी जी कब लौटे थे? 9 जनवरी 1915 को भारत लौटे थे। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और इसीलिए 9 जनवरी को मनाया क्या जाता है? भारत प्रवासी भारतीय दिवस भी मनाया जाता है 9 जनवरी को, इसीलिए क्योंकि 9 जनवरी को गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से वापस लौटे थे। कभी कभी यह भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि वो भारत कहाँ सबसे पहले उतरे थे? तो ये याद रखिएगा कि वो बॉम्बे का एक अपोलो बंदरगाह था, ठीक है, अपोलो बंदरगाह, वहीं सबसे पहले वो उतरे थे, ठीक है। और ये उतरने के बाद 1915 में आने के बाद वो सबसे पहला अपना सत्याग्रह 1917 में चलाए थे, चंपारण सत्याग्रह, ठीक है। अब बात आती है कि यहाँ से एक चीज और याद रखिएगा दक्षिण अफ्रीका से कि वो गए क्यों थे दक्षिण अफ्रीका। तो वो गए थे अठारह सौ तिरानवे में, एक नाम ये याद रखिएगा अब्दुल्ला सेठ। अब्दुल्ला सेठ का केस लड़ने के लिए वो दक्षिण अफ्रीका गए थे। और दक्षिण अफ्रीका में जब गए थे तो दक्षिण अफ्रीका में ही उन्होंने लियो टॉलस्टॉय फॉर्म की स्थापना भी किया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि 8 डाउन ट्रेन को कब लूटा गया क्रांतिकारियों के द्वारा? तो 8 डाउन ट्रेन को लूटा गया था 9 अगस्त 1925 को। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए, और इसी को जो 8 डाउन ट्रेन को लूटा गया था इसी को क्या बोला गया है? काकोरी कांड बोला गया है, ठीक है। क्यों? क्योंकि काकोरी स्टेशन पर लूटा गया था इसको, ठीक है। तो 9 अगस्त 1925 को एक रेलगाड़ी थी, उसमें सरकारी खजाना भर के कहाँ जा रहा था? सहारनपुर से लखनऊ की ओर जा रही थी। और लखनऊ से पहले ही काकोरी स्टेशन पर उस ट्रेन को लूट लिया गया था और इसी को नाम दिया गया काकोरी कांड, जो कि हुआ था 9 अगस्त 1925 को। लेकिन ये ट्रेन का भी नाम याद रखिएगा, ये ट्रेन का भी नाम पूछा जाता है, ये 8 डाउन ट्रेन है, ठीक है। साथ ही साथ याद रखिएगा कि ये काकोरी कांड का विचार सबसे पहले, मतलब ट्रेन लूटने का दिमाग किसमें, किसके उपज थी है, तो ये थी राम प्रसाद बिस्मिल की उपज, ठीक है। एक चीज और याद रखिएगा कि इसी काकोरी कांड में राम प्रसाद बिस्मिल को, राजेंद्र लाहिड़ी को, ठीक है, अशफाक उल्ला खान को, ये सबको 1927 में फांसी दे दी गई थी, ठीक है। और इसी के केस के एक और आरोपी थे सचिंद्र नाथ सान्याल, इनको आजीवन कारावास दे दिया गया था। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 16। Question number 16 कह रहा है कि अरुण ग्रह के ज्ञात उपग्रहों की संख्या कितनी है? तो अरुण ग्रह के ज्ञात उपग्रहों की संख्या है 27। ठीक है, सबसे बात कर लेते हैं कि ग्रह होता क्या है, तो मतलब उपग्रह होता क्या है, तो ग्रह के चारों ओर जो चक्कर लगाने वाले आकाशीय पिंड होते हैं उन्हीं को उपग्रह कहा जाता है। ठीक है, एक चीज और यहां से याद रखिएगा कि सर्वाधिक जिस सबसे ज्यादा उपग्रहों वाला जो ग्रह है वो कौन है? शनि है। ठीक है, उसके पास कितना उपग्रह है? बेरासी यानी 82। ठीक है, एक और चीज याद रखिएगा कि बुध और शुक्र के पास कोई उपग्रह नहीं है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा किसके पास? शनि के पास, और बुध और शुक्र के पास एक भी नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि भूगर्भ में पर्पट्टी के नीचे मेंटल का विस्तार कितने किलोमीटर तक है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 2900 किलोमीटर तक है। देखिए, पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना होता है उसको तीन भागों में बांटा गया है। ठीक है, पहला जिसको हम लोग भूपर्पट्टी यानी क्रस्ट बोलते हैं, सेकंड वन को हम लोग बोलते हैं मेंटल, और थर्ड वन को हम लोग बोलते हैं कोर। ठीक है, तो अगर हम भूपर्पट्टी मतलब क्रस्ट की बात करते हैं तो क्रस्ट में सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है? सिलिकॉन और अल्युमिनियम पाया जाता है। ये पृथ्वी का सबसे ऊपरी परत है। अगर हम मेंटल की बात करते हैं तो ये क्रस्ट के जस्ट बाद वाला मतलब दूसरा परत है, और इसमें सिलिकॉन और मैग्नीशियम सबसे ज्यादा पाया जाता है। अगर तीसरा हम लोग कोर की बात करते हैं तो ये सबसे नीचे का परत है और इसमें निकल और फास्फोरस सबसे ज्यादा पाया जाता है। अगर हम भूपर्पट्टी यानी क्रस्ट की बात करते हैं तो ये 100 किलोमीटर तक, ठीक है, और इसके बाद ये 2900 किलोमीटर तक, और इसकी अगर हम बात करते हैं तो ये 3500 किलोमीटर तक। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रजातीय समूह पाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मंगलोइड। ठीक है, देखिए ये है क्या, इस प्रजाति के अंतर्गत तीन चार जनजातियां पाई जाती हैं, जैसे कि नागा, बोडा, कुकी, ये सब जनजाति इस प्रजाति के अंदर पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि कितने भारतीय प्रदेशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है? तो ये सबको पता है कि 8 प्रदेशों से होकर कर्क रेखा गुजरती है। एक चीज और याद रखिएगा, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को ही हम लोग क्या बोलते हैं? कर्क रेखा बोलते हैं। अब बात आती है कि वो 8 राज्य कौन कौन हैं जिनसे कर्क रेखा होकर गुजरती है। तो याद रखिएगा, क्योंकि कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछ दिया जाता है कि इनमें से किससे होकर नहीं गुजरती है, और आपको 4 ऑप्शंस में दे दिया जाएगा और एक स्टेट का नाम नहीं दिया जाएगा। तो आपको आठों स्टेट का नाम याद होना चाहिए कि किससे किससे कर्क रेखा होकर गुजरती है। तो सबसे पहला याद रखिएगा राजस्थान, दूसरे नंबर पर गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो ये 8 राज्य हैं जिनसे कर्क रेखा होकर गुजरती है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि गांधी सागर बांध निम्नलिखित में से किसका एक भाग है? तो गांधी सागर बांध किसका? चंबल परियोजना का एक भाग है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए चंबल परियोजना के अंतर्गत ही चंबल नदी पर राणा प्रताप सागर बांध और जवाहर सागर भी बांध बनाया गया है। तो मतलब आपसे कुछ भी पूछ ले कि गांधी सागर बांध या राणा प्रताप सागर बांध या जवाहर सागर बांध, ये सब चंबल परियोजना का ही एक भाग है। ठीक है, अगर हम बात गांधी सागर बांध की कर लेते हैं तो ये मध्य प्रदेश में चंबल नदी पर बना हुआ है, ठीक है। अगर बात यहीं पे हम कोसी परियोजना की कर लेते हैं तो कोसी परियोजना भारत और नेपाल की संयुक्त जल परियोजना है, ठीक है। अगर हम दामोदर घाटी परियोजना की बात करते हैं तो दामोदर घाटी परियोजना से याद रखिएगा कि यह स्वतंत्र भारत का प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है जो 1948 में स्थापित किया गया था। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty one. Question number twenty one कह रहा है कि ध्रुवों पर कितने समय का दिन होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा छह महीना। ध्रुवों पर छह महीना लगातार दिन रहता है और छह महीना लगातार रात रहता है। पृथ्वी की अगर हम बात करते हैं तो पृथ्वी पर आपने दो ध्रुव पढ़ा होगा, एक होगा उत्तरी ध्रुव और एक होगा दक्षिणी ध्रुव। नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश को हम लोग उत्तरी ध्रुव बोलते हैं और नब्बे डिग्री दक्षिणी अक्षांश को दक्षिणी ध्रुव बोलते हैं, ठीक है। दक्षिणी ध्रुव से एक चीज याद रखिएगा कि दक्षिणी ध्रुव में पेंगुइन पक्षी पाया जाता है और उत्तरी ध्रुव में ध्रुवीय भालू पाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty two. Question number twenty two कह रहा है कि मंदाकिनी नदी किस जल प्रवाह अथवा मुख्य नदी से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अलकनंदा से। मंदाकिनी नदी जो है वो अलकनंदा जल प्रवाह से संबंधित है। मंदाकिनी नदी की बात करें तो ये अलकनंदा नदी की ही क्या है, सहायक नदी है। अब मंदाकिनी नदी को हम लोग क्या बोलते हैं, काली गंगा भी बोलते हैं, याद रखिएगा, काली गंगा भी बोलते हैं। और मंदाकिनी नदी जो है वो रुद्रप्रयाग में जाके, ठीक है, रुद्रप्रयाग में जाके अलकनंदा से मिलती है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty three. Question number twenty three कह रहा है कि फैलिन चक्रवात किस देश से संबंधित है? तो फैलिन चक्रवात जो है वो भारत से संबंधित है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। फैलिन की अगर हम बात करते हैं तो ये एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात है जो आंध्र प्रदेश और उड़ीसा को प्रभावित करता है। किसको? आंध्र प्रदेश और उड़ीसा को प्रभावित करता है फैलिन चक्रवात। अभी रिसेंटली आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है जो चक्रवात है वो दो चक्रवात आप याद रखिएगा। पहला जो हमारा चक्रवात है वो है अम्फान, ठीक है। ये कहाँ कहाँ को इफेक्ट किया है? अम्फान की अगर हम बात करते हैं तो अम्फान जो था वो पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में, अभी 2020 की ये रिसेंट की घटना है। और एक और चीज याद रखिएगा, निसर्ग चक्रवात। निसर्ग चक्रवात कहाँ? गुजरात और महाराष्ट्र। तो दो याद रखिएगा, एक निसर्ग एक अम्फान। निसर्ग गुजरात और महाराष्ट्र में और अम्फान पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में। क्लियर है। चक्रवात से एक और चीज पूछा जाता है बहुत बार एग्जाम में कि चक्रवात में कहाँ उच्च वायुदाब होता है और कहाँ निम्न वायुदाब होता है। तो चक्रवात की स्थिति में केंद्र में जो होता है वो निम्न वायुदाब होगा और बाहर जो होगा वो उच्च वायुदाब होगा। ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty four. Question number twenty four कह रहा है कि कनारी जलधारा किस देश से संबंधित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्पेन से संबंधित है। और ये कैसी जलधारा है? ये एक ठंडी जलधारा है। ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि जलधारा, जलधारा होता क्या है, तो समझ लीजिए कि जब महासागरों के जल को बहुत बड़ी मात्रा में कोई एक निश्चित दिशा में लंबी दूरी तक समान गति से प्रवाहित होने लगती है तो उसे ही क्या बोलते हैं? जलधारा बोलते हैं। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty five. Question number twenty five कह रहा है कालसुबाई की पहाड़ियां किस राज्य में स्थित हैं? तो ये महाराष्ट्र में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है।
उत्तरी सह्याद्री आप लोग नाम सुने होंगे, तो उत्तरी सह्याद्री की ही जो सबसे ऊंची चोटी है उसी को कालसुबाई कहते हैं, ठीक है। और इसी कालसुबाई चोटी के दक्षिण में पश्चिमी घाट पर महाबलेश्वर अवस्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty six. Question number twenty six कह रहा है बसु वसुंधारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ये अलकनंदा नदी पर स्थित है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात यहीं पे नर्मदा नदी की कर लेते हैं तो नर्मदा नदी से याद रखिएगा निनाई जलप्रपात। क्या? निनाई जलप्रपात जो है वो नर्मदा नदी पर स्थित है, ठीक है। अगर हम मचकुंड नदी की बात करते हैं तो मचकुंड नदी से याद रखिएगा एक है डुडुमा जलप्रपात। डुडुमा जलप्रपात जो कहाँ है? उड़ीसा में, ये मचकुंड नदी पर ही स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twenty seven. Question number twenty seven कह रहा है कि एरिड फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? एरिड का मतलब होता है शुष्क। कभी कभी हिंदी में भी लिखा रहेगा कि शुष्क वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जोधपुर में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number twenty eight. Question number twenty eight कह रहा है कि सबसे कम उम्र में भारत रत्न पाले पाने वाले कौन हैं? तो सबसे कम उम्र में भारत रत्न पाने वाले जो हैं वो हैं सचिन तेंदुलकर। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और सचिन तेंदुलकर की अगर हम बात करें तो इनको 41 वर्ष की उम्र में 2014 में भारत रत्न प्रदान किया गया था, ठीक है। भारत रत्न से एक चीज याद रखिएगा कि भारत रत्न का जो शुरुआत हुआ था वो उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, ठीक है। विनोबा भावे की अगर बात करते हैं तो विनोबा भावे को मरने मरणोपरांत मरने मरने के बाद उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में मिला था। और अगर इंदिरा गांधी की बात करते हैं तो इंदिरा गांधी को उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत रत्न मिला था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty nine. Question number twenty nine कह रहा है कि चावल कैसी फसल है? तो चावल की अगर हम बात करते हैं तो चावल खरीफ फसल है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए फसल को हम लोग मेनली तीन पार्टों में बांटते हैं, एक होता है खरीफ, एक होता है रबी और तीसरा होता है जायद। अगर हम खरीफ की बात करते हैं तो खरीफ फसल वो होता है जो जून जुलाई में बोया जाता है, ठीक है, और अक्टूबर नवंबर में काट लिया जाता है, उसको बोलते हैं खरीफ फसल। अगर हम रबी फसल की बात करते हैं तो इसको नवंबर दिसंबर में नवंबर दिसंबर में बोया जाता है और इसको मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है, उसको बोलते हैं रबी फसल। अगर हम जायद फसल की बात करते हैं तो जायद फसल की जो बुआई है वो मार्च अप्रैल में किया जाता है और जून जुलाई में उसको काट लिया जाता है, उसको क्या बोलते हैं? जायद फसल। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty. Question number thirty कह रहा है कि सोयाबीन में तेल की मात्रा कितनी पाई जाती है? तो सोयाबीन में जो तेल की मात्रा होती है वो लगभग 20 से 22 प्रतिशत पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ क्वेश्चन पूछा गया है तेल की मात्रा, लेकिन कभी-कभी आप ज्यादातर क्वेश्चन जो देखिएगा वो पूछा जाता है कि सोयाबीन में प्रोटीन की मात्रा कितनी पाई जाती है, तो अप्रॉक्स चालीस परसेंट के लगभग उसमें प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। सोयाबीन से एक और चीज याद रखिएगा कि सोयाबीन का जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो है एमपी, मध्य प्रदेश जो है वो सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty one. Question number thirty one कह रहा है कि स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी राजकुमारी अमृत कौर। ठीक है, राजकुमारी अमृता कौर इनका नाम है। यही क्या थी, पहले मंत्रिमंडल में स्वास्थ्य मंत्री थी। ठीक है, अगर हम जगजीवन राम की बात करते हैं तो ये पहले मंत्रिमंडल में श्रम मंत्री थे, याद रखिएगा। ठीक है, अगर हम डॉक्टर जॉन मथाई की बात करते हैं तो जॉन मथाई रेलवे एवं परिवहन मंत्री थे। ठीक है, और अगर हम सी एच भाभा की बात करते हैं तो ये वाणिज्य मंत्री थे। ठीक है, क्या थे, वाणिज्य मंत्री थे। तो ये सब याद रखिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है कि संविधान सभा में अंतिम वाचन कब किया गया था। पहले तो आप याद रखिएगा कि संविधान सभा में कुल बारह अधिवेशन और तीन वाचन हुए थे। ठीक है, बारह अधिवेशन और तीन वाचन हुआ था। तो देखिए पहला जो वाचन हुआ था वो हुआ था चार नवंबर से लेके नौ नवंबर उन्नीस सौ अड़तालीस तक। ठीक है, दूसरा जो वाचन हुआ था वो हुआ था पंद्रह नवंबर से लेके सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक। ठीक है, तीसरा जो हुआ था वो हुआ था चौदह नवंबर से लेके छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। और यही छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान सभा जो था वो हमारे संविधान को अप्रूव कर दिया था। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी चौदह से लेके छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक। क्लियर है। चलिए अब अगला क्वेश्चन है हमारा question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है कि राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत कुल कितने राज्यों का गठन किया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चौदह राज्यों का गठन किया गया था। देखिए यहां से क्वेश्चन समझिएगा, राज्य पुनर्गठन अधिनियम की पूछेगा तब होगा उन्नीस सौ छप्पन, लेकिन अगर आपसे पूछेगा कि राज्य पुनर्गठन आयोग, ठीक है, तब उसका गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में। ठीक है, और राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? मोहम्मद फजल फजल अली। ठीक है, मोहम्मद फजल अली थे। क्लियर है। और ये जो राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन था, इसी के तहत क्या हुआ था, चौदह राज्यों का गठन और छह केंद्र शासित प्रदेश को भी स्थापित किया गया था। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि अनुच्छेद 21 किससे संबंधित है? तो अनुच्छेद 21 जो है वो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर उपाधियों के अंत की बात करते हैं तो उपाधियों का अंत किसमें है? अनुच्छेद 18 में। और अस्पृश्यता का अंत की अगर हम बात करते हैं तो ये किसमें है? अनुच्छेद 17 में। देखिए अनुच्छेद 21 और अनुच्छेद 20 ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद 21 तो हो गया प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार, और अनुच्छेद 20 के तहत तीन तरह की स्वतंत्रता मिलती है कि जो आदमी जिस समय कांड करेगा, मतलब आरोपी होगा, उसी अनुसार से सजा मिलेगा, खुद के प्रति गवाही देने के लिए बाध्य नहीं होगा। ये सारे तो 20 और 21 जो है ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि 20 और 21 को किसी भी परिस्थिति में निलंबित नहीं किया जा सकता मौलिक अधिकार में। ठीक है, क्यों? जैसे कि वित्तीय आपातकाल भी लगेगा तो उस समय भी 20 और 21 जो है वो निलंबित नहीं होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है कि राज्य के नीति निदेशक तत्वों का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है? तो राज्य के नीति निदेशक तत्व का उल्लेख किसमें है? भाग चार में। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। राज्य के नीति निदेशक तत्व से याद रखिएगा भाग चार आयरलैंड से लिया गया है, ठीक है। और अनुच्छेद कितना? छत्तीस से इक्यावन। ये तीनों चीज आप याद रखिएगा। और एक नाम याद रखिएगा केटी शाह। केटी शाह ने क्या कहा था कि एक ऐसा चेक है जो इसको सुविधा के अनुसार भंजाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है कि भारत के राष्ट्रपति का संबंधित अनुच्छेद नहीं है। तो ये देखिए इसका सही आंसर कौन सा होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तिरसठ, ठीक है। अनुच्छेद तिरसठ क्यों होगा? क्योंकि अनुच्छेद तिरसठ में तो क्या है, उपराष्ट्रपति का प्रावधान है, ठीक है। अनुच्छेद तिरसठ में क्या है, उपराष्ट्रपति का प्रावधान है, प्रावधान है। अगर हम बात देखिए और सारे दिए हुए ऑप्शंस की करते हैं तो अनुच्छेद बावन में क्या है? अनुच्छेद बावन में तो राष्ट्रपति का पद है, तो ये ठीक है। अनुच्छेद तिरपन क्या है? अनुच्छेद तिरपन ये कहता है कि राष्ट्र की समस्त कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी और जिसका प्रयोग वो किस पे करेगा? मंत्री परिषद की सलाह से करेगा, ठीक है। और अनुच्छेद चौवन क्या कहता है? अनुच्छेद चौवन कहता है कि राष्ट्रपति का जो निर्वाचन होगा वो एक निर्वाचक मंडल के द्वारा होगा। और राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में रहेंगे कौन कौन? संसद के दोनों सदस्यों के सभी निर्वाचित सदस्य और राज्यों के विधानसभा के तथा केंद्र शासित प्रदेश की विधानसभा के सभी निर्वाचित सदस्य रहेंगे, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ निर्वाचित सदस्य रहेंगे, ये याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा question number thirty seven. Question number thirty seven कह रहा है कि लोकसभा में मध्य प्रदेश की सीटें कितनी है? तो लोकसभा में मध्य प्रदेश की सीटें हैं ट्वेंटी नाइन। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा, जिसमें कि ट्वेंटी नाइन में याद रखिएगा कि जो दस सीट है वो S C S T community के लिए रिजर्व किया हुआ है, ठीक है। अगर हम यहीं पे बिहार की बात कर लेते हैं, क्योंकि बिहार से रिलेटेड हमारा एग्जाम है, तो बिहार की अगर हम बात कर लेते हैं तो बिहार के विधानसभा की अगर हम बात करें, देखिए तीनों मैं बता देता हूं। विधानसभा में दो सौ तैंतालीस, लोकसभा में की अगर हम बात करते हैं तो 40 और राज्यसभा की अगर बात करते हैं तो 16। विधानसभा दो सौ तैंतालीस, लोकसभा 40 और राज्यसभा 16, ये अपना बिहार का है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो वो है question number thirty eight. Question number thirty eight कह रहा है कि लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? गणेश वासुदेव मावलंकर, मतलब जीबी मावलंकर। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। याद रखिएगा प्रथम लोकसभा का गठन कब हुआ था? प्रथम लोकसभा का गठन हुआ था उन्नीस सौ बावन। और लोकसभा का गठन कौन से अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद इक्यासी के तहत, ठीक है। अगर हम बात लोकसभा अध्यक्ष की कर लेते हैं तो एक चीज और याद रखिएगा कि लोकसभा अध्यक्ष और लोकसभा उपाध्यक्ष के पद का गठन कौन से? लोकसभा का गठन तो अनुच्छेद इक्यासी के तहत, लेकिन लोकसभा अध्यक्ष और लोकसभा उपाध्यक्ष के पद का गठन तो अनुच्छेद तिरानवे के तहत, ठीक है। और अभी वर्तमान की अगर हम बात करते हैं तो वर्तमान में सत्रहवीं लोकसभा चल रही है और जिसकी अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो ये तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। कौन से अनुच्छेद के तहत, ये भी याद रखिएगा, अनुच्छेद एक सौ तिरसठ के तहत, कि अनुच्छेद एक सौ तिरसठ के तहत ही मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार विधानसभा में कुल कितने सीटें हैं? तो ये अभी हम लोग डिस्कस कर लिए थे कि विधानसभा में दो सौ तैंतालीस, लोकसभा में 40 और राज्यसभा में 16। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 243 सीट। विधानसभा से याद रखिएगा कि विधानसभा जो होता है वो राज्य विधानमंडल का निचला सदन होता है। ठीक है, और अनुच्छेद एक सौ अड़सठ है याद रखिएगा, देखिए इसी से रिलेटेड है तो मैं बता दे रहा हूँ। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ क्या कहता है? अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के तहत विधानमंडल का गठन होता है जिसमें विधानसभा, विधान परिषद तथा राज्यपाल शामिल होते हैं। अब विधानसभा का कार्यकाल कितना? पांच वर्ष, ये तो आप लोग सबको पता ही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number forty one. Question number forty one कह रहा है कि वैसी अर्थव्यवस्थाएं जो बाह्य अर्थव्यवस्थाएं से किसी भी प्रकार के संबंध नहीं रखती है वो क्या कहलाती है? मतलब बाह्य अर्थव्यवस्था से किसी भी प्रकार का संपर्क नहीं रखना मतलब ना हम उसको कुछ देंगे ना हम उससे कुछ लेंगे, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? बंद अर्थव्यवस्था बोलेंगे। यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। बंद अर्थव्यवस्था को ही क्या बोला जाता है? आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था, मतलब हम खुद में इतना सक्षम है कि ना हम आपसे कुछ लेंगे ही नहीं। ठीक है, अगर हम यहीं पे बात कर लेते हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की, तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या होता है? वह अर्थव्यवस्था जिसमें उत्पादन एवं वितरण के सभी साधनों निजी स्वामित्व में हो, मतलब प्राइवेट हो, उसको हम लोग बोलते हैं पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। ठीक है, भारत में कौन सी अर्थव्यवस्था है? भारत में अर्थव्यवस्था है मिश्रित अर्थव्यवस्था। मिश्रित अर्थव्यवस्था किसको कहते हैं? एक ऐसा अर्थव्यवस्था जिसमें निजी स्वामित्व और सार्वजनिक स्वामित्व, मतलब गवर्नमेंट सेक्टर प्राइवेट सेक्टर दोनों का संयोजन होता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? मिश्रित अर्थव्यवस्था बोलते हैं। ठीक है, एक और रह गया खुली अर्थव्यवस्था। खुली अर्थव्यवस्था क्या होता है? खुली अर्थव्यवस्था के अंतर्गत कोई भी देश किसी भी देश के साथ व्यापार कर सकता है, मतलब ये खुला है, ओपन है, किसी भी देश के साथ आप ट्रेड कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 42, किस समिति द्वारा कृषि जोतों पर, कृषि जोतों का मतलब जो लोग किसान होते हैं वो खेत जो जमीन जोतते हैं मतलब उसमें फसल उपजाने के लिए, उसी को बोला जाता है कृषि जोत। मतलब कितना जो कृषि योग्य भूमि होती है उसी को कृषि जोत बोला जाता है। तो किस समिति के द्वारा कृषि जोतों पर कर लगाने की संस्तुति की गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राज्य समिति के द्वारा किया गया था। ठीक है, ये राज्य समिति जो था यही सिफारिश किया था कि कृषि जोतकर के अनुरूप में राज्य में कृषि संपत्ति पर भी कर लगाया जाना चाहिए, जो कि क्या होना चाहिए, जो धन कर से मिला हुआ होना चाहिए। ठीक है, अगर हम और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो ये जो चेलैया समिति था, ये इसका संबंध किससे था? इसका संबंध याद रखिएगा कर सुधार से था। ठीक है, रंगराजन समिति से आप लोग भली भांति परिचित होंगे, इनका जो संबंध था वो किससे था? भुगतान संतुलन से था। ठीक है, और एक वर्ष समिति का संबंध किससे था? रेल बजट को आम बजट से अलग करने की सिफारिश की गई थी एक वर्ष समिति में। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा question number forty three. Question number forty three कह रहा है कि poverty and un British rule in India पुस्तक में दादा भाई नौरोजी ने 1868 मतलब अठारह सौ अड़सठ में प्रति व्यक्ति वार्षिक आय कितना बताया था? तो ये बताया था बीस रुपया। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, भारत की अगर हम बात करते हैं तो भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन भी किसी ने किया था? यही दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही किया गया था। क्लियर है। साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा कि अभी फिलहाल में राष्ट्रीय आय का आकलन कौन करता है भारत में? सीएसओ करता है, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन, मतलब केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा किया जाता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 44। Question number 44 कह रहा है कि वर्ष 1949 में किसकी अध्यक्षता में राष्ट्रीय आय समिति की नियुक्ति हुई थी? तो राष्ट्रीय आय समिति की नियुक्ति किसके? प्रोफेसर पीसी महालनोबिस के समिति मतलब अध्यक्षता में नियुक्ति हुई थी। ठीक है, और राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान किसने की लगवाया था? दादा भाई नौरोजी के द्वारा लगाया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 45। Question number 45 कह रहा है कि हिंदू वृद्धि दर का प्रतिपादन किसने किया था? तो हिंदू वृद्धि दर का प्रतिपादन किया था प्रोफेसर राज कृष्ण ने किया था। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा। एक चीज याद रखिएगा कि ये जो प्रोफेसर राज कृष्ण थे, इन्होंने 1950 से लेकर 1990 ईस्वी तक निम्न आर्थिक वृद्धि के लिए हिंदू वृद्धि दर शब्दावली का इस्तेमाल किया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 46। Question number 46 कह रहा है कि एक चंद्रमा कितना सौर दिवस के बराबर होता है? तो एक चंद्रमा जो होता है वो उनतीस and half twenty nine one by two सौर दिवस के बराबर होता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 47। 47 कह रहा है कि एक फर्मी में कितना मीटर होता है। देखिए फर्मी को एक चीज याद रखिएगा कि फर्मी को फेमटो भी कहा जाता है। अब तो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि फर्मी को फेमटो कहा जाता है, तो एक फेमटो में कितना होता है? Ten to the power minus fifteen metre होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं ten to the power minus twelve metre को क्या बोला जाता है, तो ये बोला जाता है picometre. Ten to the power minus six metre को क्या बोला जाता है? माइक्रोमीटर। ठीक है, और ten to the power minus ten metre को क्या बोला जाता है? ये एक एंगस्ट्रॉम बोला जाता है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 48। क्वेश्चन नंबर 48 कह रहा है कि कार्य का बीमा क्या होता है? तो कार्य का बीमा क्या होता है? M L square T to power minus two. तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 49। क्वेश्चन नंबर 49 कह रहा है कि एक गेंद को, एक गेंद कोई ए है उसको छत से नीचे गिराया जाता है और उसी समय दूसरी गेंद को बी को क्षैतिज दिशा में फेंका जाता है, तो दोनों गेंद में से कौन सा पहले पृथ्वी पर पहुंचेगा? तो इसका जो सही आंसर होगा वो ये होगा कि दोनों गेंद एक साथ ही पृथ्वी पर पहुंचेगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और ये दोनों गेंद जो होगा वो एक साथ क्यों पहुंचेगा, ये कौन से गति के, कौन से गुण के कारण? तो उसको बोला जाता है क्या, प्रक्षेप गति गुण के कारण वो एक ही साथ नीचे पहुंचेगा। ये प्रक्षेप गति गुण आप लोग पढ़े होंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि यदि किसी मोटर गाड़ी का प्रारंभिक वेग मतलब इनिशियल वेलोसिटी यहाँ दिया हुआ है 10 मीटर पर सेकंड और उसमें उत्पादन त्वरण मतलब एक्सेलरेशन दिया हुआ है 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर और टाइम दिया हुआ है 8 सेकंड, तो आठवें सेकंड में वो कितनी दूरी करे, तय करेगा? तो आप लोग एक फार्मूला पढ़े होंगे, एस बराबर u plus A by two, two N minus one. ठीक है, अब यहाँ पे क्या क्या चीज दिया हुआ है, u की वैल्यू इनिशियल वेलोसिटी आपका दिया हुआ है 10, a का वैल्यू दिया हुआ है 4 और n का जो वैल्यू है वो दिया हुआ है 8। ठीक है, तो इसको आप इस फॉर्मूले में रख दीजिएगा, तो इसको सॉल्व कीजिएगा तो आंसर आ जाएगा 40 मीटर। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। क्लियर है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51। क्वेश्चन नंबर 51 कह रहा है कि यदि किसी वस्तु को धरातल से 30 डिग्री का कोण बनाते हुए 4 मीटर प्रति सेकंड की प्रारंभिक गति से प्रक्षेपित किया जाए तो वस्तु अधिकतम कितनी ऊंचाई तय करेगा। ठीक है, तो यहाँ भी आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, ऊंचाई बराबर u square sine square theta upon में टू जी। ठीक है, यहाँ पे u की वैल्यू कितनी दी हुई है, u की वैल्यू दिया हुआ है 4 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, साइन यहाँ पे थीटा का मान कितना दिया हुआ है, थीटा का मान दिया हुआ है 30 डिग्री, जी का मान आप लोगों को पता ही है कि 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो इन तीनों को वैल्यू में रख दीजिएगा तो इस फॉर्मूले को सॉल्व कीजिएगा तो आपका h बराबर आ जाएगा वन बाई फाइव यानी जीरो पॉइंट टू मीटर आपका आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि पारा का घनत्व कितना है, तो पारा का घनत्व कितना है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा तेरह हजार छह सौ के जी पर मीटर क्यूब। सबसे ज्यादा याद रखिएगा कि सबसे अधिकतम घनत्व किसका होता है, ओसीएम का। ठीक है, किसका, ओसीएम का। पारा की अगर हम बात कर लेते हैं तो पारा का परमाणु संख्या होगा 80 और द्रव्यमान संख्या होता है टू सौ पॉइंट, दो हंड्रेड पॉइंट कुछ होता है, मतलब आप 200 याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि द्रव और ठोस के किसी स्पर्श बिंदु से द्रव के पृष्ठ पर खींची गई स्पर्श रेखा तथा ठोस के पृष्ठ पर द्रव के अंदर की ओर खींची गई स्पर्श रेखा के बीच बने कोण को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, स्पर्श कोण कहते हैं। यहाँ से एक चीज याद रखिएगा कि स्पर्श कोण जो होता है वो अलग-अलग ठोस और द्रव युग्म के लिए सबका मान अलग-अलग होगा। आपको जैसे कि जल और कांच के बीच का स्पर्श कोण का मान होता है 135 डिग्री, चांदी व शुद्ध पानी के बीच के स्पर्श कोण का मान होता है 90 डिग्री। मतलब कहने का मतलब क्या है कि अलग-अलग ठोस और द्रव युग्म के लिए स्पर्श कोण का जो मान होगा वो अलग-अलग होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि केस नली में ऊपर चढ़ने और नीचे उतरने की घटना को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर है उसको कहते हैं कैपिलरिटी यानी केसी तत्व। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, मतलब कौन नहीं मिला हुआ है। तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी समुद्र विज्ञान का राष्ट्रीय संस्थान, तो ये गोवा में है, बिल्कुल सही है। Indian National Forest Centre for Association Information Services Hyderabad सही है। National Institute of, of Ocean Technology, ठीक है, चेन्नई, ये भी सही है। अंटार्कटिक स्टडी सेंटर बेंगलुरु, ये गलत है। अंटार्कटिक स्टडी सेंटर है ये भी गोवा में ही स्थित है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, लेकिन अभी इस चीज को याद रखिएगा कि ये जो अंतरा-, अंटार्कटिक अध्ययन केंद्र है इसका नाम बदल दिया गया है और इसका नाम रख दिया गया है राष्ट्रीय अंटार्कटिक और महासागर अनुसंधान केंद्र, मतलब एन सी ए ओ आर। ठीक है, और यह है कहाँ में? गोवा में है। ठीक है, अंटार्कटिक, अंटार्कटिका से एक चीज याद रखिएगा कि भारत का वहां तीन अनुसंधान केंद्र है, एक है दक्षिणी गंगोत्री, एक है मैत्री और तीसरा है भारती। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि भूपर्पट्टी में ऑक्सीजन कितना परसेंट पाया जाता है? तो ऑक्सीजन पाया जाता है ऑलमोस्ट 46.6%, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। साथ ही साथ याद रखिएगा कि भूपर्पट्टी में सिलिकॉन जो होता है वो 27 से 28% के बीच में पाया जाता है, एल्युमिनियम जो होता है वो 8% पाया जाता है और लोहा जो है वो 5% पाया जाता है। भूपर्पट्टी की बात करें तो अभी हम लोग देखे हैं कि भूपर्पट्टी जो है वो पृथ्वी का सबसे ऊपरी परत है और उसमें मुख्यतः सिलिकॉन तथा मैग्नीशियम धातु पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 कह रहा है कि पेट्रोलियम में से शुद्ध पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल आदि को किस विधि के द्वारा पृथक किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रभाजी आसवन विधि के द्वारा। देखिए हम लोग जो जमीन से आ, आ, मतलब अर्थ क्रस्ट से जो क्रूड ऑयल निकालते हैं, कच्चा तेल निकालते हैं, उसी कच्चा तेल को फिर हम लोग प्यूरिफिकेशन करते हैं और उसी से हम लोग को जो सबसे प्योर फॉर्म होता है वो पेट्रोल होता है, उसके बाद वाला जो सेकंड फॉर्म होता है वो डीजल होता है और तीसरा जो होता है वो मिट्टी का तेल होता है और चौथा जो सबसे लास्ट होता है उसको हम लोग इंडस्ट्री में फर्नेस जलाने में यूज करते हैं। ठीक है, और ये जो प्रभाजी आसवन विधि होता है इस विधि में किससे, क्वथनांक के अकॉर्डिंग पे आप उसको अलग-अलग किया जाता है, मतलब जिसका क्वथनांक ज़्यादा कम होता है। तो प्रभाजी आसवंशन विधि जो होता है वो मेनली क्वथनांक के प्रिंसिपल पे काम करता है। मतलब एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें किसी मिश्रण में उपस्थित पदार्थों के क्वथनांक अलग-अलग हों तो उसमें प्रभाजी आसवंशन विधि हम लोग लगाते हैं, उसे यूज करते हैं। ठीक है, चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 58। क्वेश्चन नंबर 58 कह रहा है कि आजकल सबसे अधिक, अधिक प्रयुक्त होने वाली इनपुट डिवाइस क्या है। देखिए अगर आप कंप्यूटर का क्वेश्चन है, कंप्यूटर की अगर बात करते तो दो डिवाइस पढ़े होंगे, एक तो इनपुट, दूसरा आउटपुट। इनपुट का मतलब हम जिससे इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर को देते हैं और आउटपुट का मतलब कंप्यूटर जो हमें रिजल्ट देता है। तो इनपुट जैसे कि हम लोग बोलते हैं कीबोर्ड, माउस, ठीक है, ये सब क्या है, इनपुट का एग्जांपल है। आउटपुट की अगर हम बात करें तो कंप्यूटर स्क्रीन जो है वो क्या है, आउटपुट का एग्जांपल है। तो इनपुट की अगर बात करें तो यहाँ पूछ रहा है आपसे कि सबसे ज़्यादा यूज होने वाला, तो सबसे ज़्यादा यूज होने वाला कौन सा है, कीबोर्ड ही तो है, सबसे ज़्यादा हम लोग उसी से इंस्ट्रक्शन देते हैं कंप्यूटर को। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि वो यौगिक जो नम वायु में रखने पर वायु से नमी ग्रहण करके संतृप्त विलयन बना लेते हैं क्या कहलाते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रस्वेद पदार्थ कहलाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि न्यूट्रॉनों की खोज किसके द्वारा की गई थी। तो न्यूट्रॉनों की खोज, देखिए यहाँ क्या है, न्यूट्रिनो की खोज पूछ रहा है आपसे। तो न्यूट्रिनो की खोज देखिए, अब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा समझिए। न्यूट्रिनो की खोज जो थे वो मेनली कौन थे, पाउली थे, पाउली नाम था उनका, लेकिन यहाँ ऑप्शन में पाउली है नहीं, तो यहाँ इसके ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फर्मी होगा। ठीक है, क्यों फर्मी होगा, क्योंकि न्यूट्रिनो की जो नामाकरण किए थे, ठीक है, वो कि, कौन किए थे, यही फर्मी किए थे। लेकिन अगर खोज ऑप्शन में जाता है इसमें पाउली, तो आपका जो सही आंसर होता वो हो जाता पाउली, क्योंकि न्यूट्रिनो की खोज पाउली नहीं किए थे। न्यूट्रिनो की अगर हम बात करते हैं तो न्यूट्रिनो एक प्रकार का कण है जो ब्रह्मांड में फोटोन कण के बाद प्रचुर मात्रा में विद्यमान है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है कि प्लांक स्थिरांक और इलेक्ट्रॉन के संवेग के अनुपात को क्या कहते हैं। तो ये इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा डी ब्रॉगली तरंगदैर्ध्य कहते हैं, मतलब ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और डी ब्रॉगली के अनुसार प्रकाश विकिरणों के समान अन्य सूक्ष्म कण जैसे सूक्ष्म कण भी दोहरी प्रकृति दर्शाते थे, ये डी ब्रॉगली ही ने बताया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है कि इनमें से कौन आइसो इलेक्ट्रॉनिक नहीं है। ठीक है, तो देखिए आइसो इलेक्ट्रॉनिक की बात करते हैं तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक होते क्या हैं, इलेक्ट्रॉनों की समान संख्या वाले परमाणु जो होते हैं, परमाणु या अणु या आयन, ये सबको हम लोग आइसो इलेक्ट्रॉनिक कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ अगर हम बात करते हैं एन ए प्लस की, तो इसमें भी इलेक्ट्रॉनों की संख्या 10, एम जी टू प्लस की तो इसमें भी इलेक्ट्रॉनों की संख्या 10, और ए एल थ्री प्लस की तो इसमें भी इलेक्ट्रॉनों की संख्या 10। अगर हम के प्लस की बात करते हैं तो के प्लस में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है 18, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 63। Question number 63 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पदार्थ प्राकृतिक बहुलक है? तो प्राकृतिक बहुलक कौन है? रेशम है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, अगर हम बेकेलाइट की बात करते हैं तो बेकेलाइट क्या है? एक कृत्रिम बहुलक है जिसको हम लोग नॉन स्टिक बर्तन बनाने में यूज करते हैं। अगर हम बात केवलार की कर लेते हैं तो केवलार क्या है? केवलार का प्रयोग बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में किया जाता है। ठीक है, रेशम की अगर हम बात करते हैं तो रेशम उत्पादन जो होता है वो क्या होता है? सहतूत के पत्तों पर पलने वाले रेशम कीट के लावा से होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 64। Question number 64 कह रहा है कि किस नियम के अनुसार इलेक्ट्रोड से मुक्त हुए या इलेक्ट्रोड पर एकत्रित होने वाले पदार्थ की मात्रा विद्युत अपघटक में से प्रवाहित विद्युत आवेश के समानुपाती होते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा फैराडे के विद्युत अपघटन के प्रथम नियम के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए इसके जो फैराडे के विद्युत अपघटन का प्रथम नियम है वो क्या कहता है कि यदि किसी विद्युत अपघटन के दौरान किसी इलेक्ट्रोड से डब्ल्यू ग्राम पदार्थ अगर मुक्त हो रहा है तथा क्यू कूलम द्वारा धारा प्रवाहित हो रही है तो फैराडे के विद्युत अपघटन के प्रथम नियम के अनुसार W का जो मान होगा वो Q के समानुपाती होगा, मतलब W जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा Q को। और फिर ये प्रोपोर्शनल का साइन हटा के हम लोग यहाँ एक कांस्टेंट लगा देते हैं W is equal to Z Q. और यहाँ पे Z क्या है? एक कांस्टेंट है, नियतांक है, जिसे मुक्त हुए आयन का विद्युत रासायनिक तुल्यकांक कहते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 65। Question number 65 कह रहा है क्या कि वो पदार्थ जो खट्टे होते हैं एवं नीले लिटमस पत्र को लाल कर देते हैं वो क्या कहलाते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अम्ल कहलाते हैं। ठीक है, अम्ल का जो पीएच मान होता है वो क्या होगा? 7 से कम होगा, मतलब एसिड जो होंगे वो 7 से कम उसका पीएच मान होगा। पीएच मान होता है 0 से लेकर 14 तक, तो 7 से कम हो गया एसिडिक इन नेचर, 7 जिसका होगा वो हो जाएगा न्यूट्रल, और 7 से 14 जो होगा वो हो जाएगा बेसिक इन नेचर, मतलब क्षारीय इन नेचर। ठीक है, अम्ल से याद रखिएगा कि अम्ल जुल मतलब अगर वाटर में मिलके ये क्या बनाते हैं, हाइड्रोजन आयन देते हैं। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन याद कभी कभी एग्जाम में आ जाता है कि अम्ल जल में घुलकर क्या देते हैं, तो याद रखिएगा हाइड्रोजन आयन देते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 67। Question number 67 कह रहा है कि द्रव एरोसोल का उदाहरण नहीं है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, धुआं। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर। एरोसोल होता क्या है, हवा में ठोस कणों या तरल बूंदों का जो निलंबन होता है वही एरोसोल कहलाता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, धुआं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 68। Question number 68 कह रहा है सिल्बाइन का रासायनिक सूत्र क्या है? तो सिल्बाइन किसको बोला जाता है? KCl को। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, सिल्बाइट या वही होता है, सिल्बाइट किसको बोला जाता है? पोटेशियम क्लोराइड को। ठीक है, या फिर पोटेशियम क्यूरी किसको भी बोला जाता है। तो सिल्बाइट को पोटेशियम क्लोराइड होगा, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो आपका सही आंसर हो जाएगा। NaCl की अगर हम बात करते हैं तो NaCl को बोला जाता है सोडियम क्लोराइड यानी साधारण नमक। KNO3 की अगर हम बात करते हैं तो KNO3 क्या है? पोटेशियम नाइट्रेट, और इसको क्या बोला जाता है? साल्ट पीटर भी कहा जाता है। ठीक है, CaCO3 की अगर हम बात करते हैं तो ये क्या है? चूना पत्थर या संगमरमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है कि CO का परमाणु क्रमांक कितना है? ठीक है, CO मतलब कोबाल्ट, और कोबाल्ट का परमाणु क्रमांक कितना है? 27। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। कोबाल्ट धातु विटामिन बी ट्वेल्व में पाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। अगर हम बात 28 की कर लेते हैं तो 28 किसका होता है? निकल का। 29 किसका? कॉपर का। और 30 किसका? जिंक का। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 70। क्वेश्चन नंबर 70 कह रहा है कि पिटवा लोहा में कार्बन की मात्रा कितनी होती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 0.12% से लेकर 0.25%। देखिए एक चीज याद रखिएगा कि कोई भी मिश्र धातु में हम जितना कार्बन की मात्रा बढ़ाएंगे मिश्र धातु उतना ही कठोर होता चला जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 71। क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है कि तना काट आमतौर से किसके भर्दन के लिए प्रयोग में किया जाता है? तो ये गन्ना को किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है कि प्रकंद का उदाहरण है, तो अदरक जो है वो प्रकंद का उदाहरण है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए भूमिगत अगर तना की हम बात करते हैं तो भूमिगत जो तना होता है वो चार प्रकार का होता है। ठीक है, पहला होता है कंद जिसको हम लोग बोलते हैं ट्यूबर, दूसरा होता है धनकंद जिसको हम लोग बोलते हैं कॉर्म, तीसरा होता है शल्यकंद उसको हम लोग बोलते हैं बल्ब, और चौथा होता है प्रकंद। ठीक है, अगर हम बात करते हैं आलू की तो आलू क्या है? कंद का उदाहरण है। ठीक है, प्याज की अगर हम बात करते हैं तो प्याज क्या है? शल्क कंद का उदाहरण है, और हल्दी जो है वो प्रकंद का उदाहरण है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि जीव कोशिकाओं में अनुवांशिक लक्षणों के नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन सा उत्तरदायी है? तो कौन सा उत्तरदायी है? डीएनए उत्तरदायी है, तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। डीएनए का मतलब क्या होता है? डीऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, तो डीएनए का फुल फॉर्म भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो डीएनए का फुल फॉर्म है डीऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 74। Question number 74 कह रहा है कि क्रोमियम की कमी से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो क्रोमियम की कमी से कौन सा फेफड़ा प्रभावित होता है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए अगर हम बात ह्यूमन बॉडी की करते हैं तो ह्यूमन बॉडी में जो क्रोमियम होता है वो खनिज के रूप में बेहद कम मात्रा में जरूरत होती है हमारे बॉडी को, ठीक है। लेकिन और क्रोमियम की जैसे ही अगर अधिकता हो जाएगी तो हमारे पेट में सूजन, किडनी में परेशानी, ये सारे प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाएगा। तो क्रोमियम जो है वो बहुत लिमिटेड अमाउंट में हमारे बॉडी को चाहिए होता है। चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है कि नेत्र से संबंधित बीमारी है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मतलब कैटारेक्ट भी है और ग्लूकोमा भी है, दोनों क्या है, आंख की ही बीमारी है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। कैटरेक्ट का मतलब होता है मोतियाबिंद बीमारी, ठीक है, और इसमें क्या होता है, नेत्र का पारदर्शी लेंस जो होता है वो धुंधला हो जाता है। और कैटरेक्ट का मतलब होता है, ठीक है, ये बीमारी का जो उपचार होता है वो सेल क्रिया, मतलब मोतियाबिंद का जो उपचार होता है वो सेल क्रिया द्वारा या फेको विधि के द्वारा किया जाता है। अगर हम बात ग्लूकोमा की करते हैं तो ग्लूकोमा का जो बीमारी है इसको क्या बोला जाता है, काला मोतिया बोला जाता है, ठीक है, और इसका उपचार सर्जरी लेजर के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि राइबोसोम्स होते हैं, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी आरएनए, ठीक है। आरएनए का फुल, फुल फॉर्म ही नाम क्या है, राइबोन्यूक्लिक एसिड। और ये आरएनए जो होता है वो क्या होता है, प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होता है। साथ ही साथ याद रखिएगा कि राइबोसोम्स को क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है प्रोटीन का फैक्ट्री, ठीक है, प्रोटीन का फैक्ट्री बोला जाता है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 77। क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है कि कुल्लू घाटी जीन पर्वत श्रेणी के बीच अवस्थित है, वो कौन है, ठीक है, मतलब कुल्लू घाटी कौन से पर्वत श्रेणी के बीच में अवस्थित है, तो कुल्लू घाटी जो है वो धौलाधार और पीर पंजाल पर्वत श्रेणी के बीच में स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। और ये स्थित है कहाँ, भारत के हिमाचल प्रदेश के हिमालयी घाट में स्थित है, ठीक है। पीर पंजाल से एक चीज याद रखिएगा कि पीर पंजाल पर्वत श्रेणी जो है वो किसमें आता है, आंतरिक हिमालय में आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है कि दो या दो से अधिक स्वपरागित फसलों या शुद्ध वंश क्रमों के संस्करण से जो पहली पीढ़ी के बीज प्राप्त किए जाते हैं वो क्या कहलाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा संकर बीज। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात जीएम बीज की कर लेते हैं तो जीएम बीज से याद रखिएगा ये कृत्रिम तरीके से बनाया गया वैसा बीज है जो साधारण बीज से क्या है, उत्पादकता इसकी ज्यादा होती है, ठीक है। अगर हम बात टर्मिनेटर बीज की करते हैं तो टर्मिनेटर बीज से याद रखिएगा कि एक ऐसा बीज जिसको हम लोग दोबारा यूज, दोबारा नहीं लगा सकते हैं, ठीक है, मतलब एक बार लगा दें उसके बाद वो दोबारा नहीं उगता है, उसी को क्या बोला जाता है, टर्मिनेटर बीज बोला जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 79। Question number 79 कह रहा है कि इनमें से कौन गाय की प्रजाति नहीं है? तो इनमें से जो अलमादी है ये गाय की प्रजाति नहीं है, ठीक है। मालवी की अगर बात करते हैं तो ये गाय की प्रजाति है, ये जनरली मध्य प्रदेश और राजस्थान में पाया जाता है। राठी भी गाय की प्रजाति है, ये राजस्थान में पाया जाता है, ठीक है। और अगर कभी-कभी ये भी क्वेश्चन आ जाता है कि राठी गाय शोध केंद्र कहाँ है, तो ये अनूपगढ़ श्री गंगानगर में स्थित है, ठीक है। गाय का एक चीज और पूछा जा सकता है आपसे कि गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? बॉन्स इंडिकस नाम है, ठीक है, वैज्ञानिक नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि विषुव या इक्विनॉक्स वर्ष के दौरान जब दिन और रात बराबरी होते हैं तो होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 21 मार्च और 23 सितंबर को, ठीक है। 21 मार्च और 23 सितंबर को होता क्या है कि सूर्य की किरणें होती हैं जो वो सीधे विषुवत रेखा पर पड़ती हैं, ठीक है। चलिए, तो ये था हमारा आज का वीडियो। आप लोग कमेंट करके बताइएगा। पहले आप लोग क्या कीजिएगा कि जाके ग्रुप से pdf डाउनलोड कर लीजिएगा, फिर अटेम्प्ट कीजिएगा, फिर अटेम्प्ट करके आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों का कितना मार्क्स आ रहा है। साथ ही साथ आप लोग कमेंट करके ये बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा, और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि उनको भी, उनकी भी तैयारी में कुछ मदद हो सके, ठीक है। Thanks for watching.